Hello friends, welcome back. स्वागत है आप सभी का। तो इस चैनल पर हम आपको नेक्स्ट डे के लिए बताते हैं कि कौन सा डाटा आने वाला है और उसका क्या इंपैक्ट रहने वाला है forex currency pairs के ऊपर और कमोडिटीज़ के ऊपर भी। तो चलिए शुरुआत कर लेते हैं कि 4 September 2023 को यानी कि मंडे को कौन सा डाटा आ रहा है और उसका क्या इंपैक्ट रहने वाला है forex currency pairs और कमोडिटीज़ के ऊपर। तो यहाँ पर जो सबसे पहला डाटा हमारा यहाँ पर आ रहा है वो आ रहा है 7 AM पर और जो इम्पैक्ट इसका पड़ने वाला है वो है AUD USD के ऊपर और जो डाटा आ रहा है वो है कंपनीज ग्रॉस ऑपरेटिंग प्रॉफिट्स का। तो इसका डाटा है ग्रॉस ऑपरेटिंग प्रॉफिट्स का डाटा है। तो यहाँ पर 0.5 ये पिछली बार था और माइनस ज़ीरो पॉइंट एट रहने की उम्मीद है। अगर यहाँ पर ये और ज़्यादा कम आता है इससे तो AUD USD में गिरावट देखने को मिल सकती है। ग्रॉस ऑपरेटिंग साइकिल जो होता है, जो वहाँ की जो फैक्ट्रीज हैं उनकी आउटपुट दर्शाता है और इस वजह से ये डाटा इंपॉर्टेंट डाटा होता है। तो यहाँ पर ये AUD USD पर 7 बजे इम्पैक्ट डाल सकता है, तो इसके ऊपर आप ज़रूर नज़र रखें। अगर ये 0.5 से ज़्यादा आता है तो फिर AUD USD ऊपर की ओर को मूव कर सकता है। जो सेकंड डाटा यहाँ पर आ रहा है वो आ रहा है 11:30 AM पर और इसका इम्पैक्ट पड़ेगा EURUSD के ऊपर, क्योंकि जो डाटा आ रहा है वो पूरे के पूरे यूरोप का आ रहा है और यूरोप का ट्रेड बैलेंस का डाटा है। और ट्रेड बैलेंस जो है पिछली बार 18.7 बिलियन था और इस बार ये फॉरकास्ट कितना है वो अभी तक हमें नहीं मालूम है, यानी कि वो बताया ही नहीं गया है कितना फॉरकास्टेड है। तो फॉरकास्टेड जो वैल्यू है वो अभी उसका डाटा अवेलेबल है ही नहीं और इस वजह से यहाँ पर अब हमें इसके बेसिस पर ही देखना होगा। 18.7 बिलियन से अगर ये ज़्यादा आता है तो फिर उसके बाद EURUSD यहाँ पर ऊपर की ओर को जा सकता है, लेकिन अगर ये इससे कम आता है तो EURUSD नीचे की ओर को भी गिर सकता है। नेक्स्ट जो यहाँ पर डाटा आ रहा है उसको जानने से पहले अगर यहाँ पर आप जो है स्ट्रेटेजी देखना चाहते हैं तो मैं आपके लिए दो स्ट्रेटेजीज लेकर के आया हूँ। यहाँ पर उनका लिंक आपको मिल जाएगा। एक जो स्ट्रेटेजी है वो है 5 EMA की स्ट्रेटेजी जो कि 5 मिनट के टाइम फ्रेम पर लगती है इंट्राडे के लिए, और दूसरी जो स्ट्रेटेजी है वो VWAP प्लस EMA की स्ट्रेटेजी है। दोनों ही स्ट्रेटेजीज जो हैं इंट्राडे के लिए हैं 5 मिनट के टाइम फ्रेम पर और बहुत ही बढ़िया स्ट्रेटेजीज हैं। मैं पर्सनली उनका यूज़ Forex trading के लिए करता हूं और मैं आपको भी रेकमेंड करता हूं कि आप भी उनका यूज़ कीजिए, बहुत ही बढ़िया स्ट्रेटेजीज हैं। और दोस्तों यहाँ पर अगर आपने अभी भी अपना Forex trading अकाउंट ओपन नहीं करा है तो एक्सनेस पर अपना Forex trading अकाउंट जल्दी से ओपन कर लीजिए। आपकी हेल्प के लिए मैं वीडियोज़ लेकर के आया हूँ, यहाँ पर आपको उनका लिंक मिल जाएगा कि कैसे आप अकाउंट ओपन कर सकते हैं, कैसे मनी ऐड कर सकते हैं, कैसे विड्रॉ कर सकते हैं, पिप्स क्या होते हैं, स्प्रेड साइज क्या होते हैं, वो वीडियोज़ आपको यहाँ पर मिल जाएगी। और मैं पर्सनली इसका यूज़ करता हूँ और मेरा एक्सपीरियंस बहुत बढ़िया रहा है। इसके साथ मनी ऐड करना, विड्रॉ करना बहुत ही ईजी है और bank to bank money withdraw होती है, इसलिए बहुत ही बढ़िया ये प्लेटफॉर्म है और काफ़ी टाइम से मैं इसका इस्तेमाल कर रहा हूँ, तो आप भी इसका इस्तेमाल ज़रूर कीजिए। तो एक्सनेस पर जल्दी से अपना अकाउंट ओपन कर लीजिए। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए और वहाँ पर आपको लिंक इसका मिल जाएगा, वहाँ पर क्लिक कीजिए और एक्सनेस का अकाउंट ओपन कर लीजिए। और साथ ही दोस्तों जो ये डाटा है इनका अपडेशन हम आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर भी देते हैं, तो अगर आपने हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको हमारा टेलीग्राम चैनल भी मिल जाएगा, वहां पर जाइए, उस पर क्लिक कीजिए और जल्दी से फ्री में ज्वाइन कर लीजिए। तो ये जो चीज़ें हैं वो आपको यहाँ पर मिल जाएंगी, आई बटन में उनका लिंक मिल जाएगा और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लिंक मिल जाएगा। तो दोनों की दोनों स्ट्रेटजीज़ का आप इस्तेमाल कीजिए। मैंने जो स्ट्रेटजीज़ बनाई हुई हैं वो उनका जो मैंने बैक टेस्टिंग करी हुई है वो मैंने करी हुई है निफ्टी बैंक निफ्टी पर, लेकिन आप उनका यूज़ Forex trading में कर सकते हैं, आप उसे चाहे बैक टेस्ट भी कर सकते हैं। मैं पर्सनली उनका यूज़ करता हूं, इसलिए बहुत ही बढ़िया काम करती हैं, बल्कि निफ्टी और निफ, बैंक निफ्टी से भी ज़्यादा बढ़िया काम वो Forex trading में करती हैं, तो आप उनका यूज़ ज़रूर कीजिए। तो यहाँ पर दोस्तों अब जो नेक्स्ट डाटा आ रहा है वो आ रहा है ट्वेल्व थर्टी पी एम पर, और यहाँ पर जो इम्पैक्ट इसका पड़ने वाला है वो U S D C H F के ऊपर पड़ने वाला है, जो यहाँ पर सी एच एफ यानी कि स्विट्ज़रलैंड का डाटा आ रहा है और स्विट्ज़रलैंड का जी डी पी का डाटा आ रहा है और जी डी पी यहाँ पर 0.6 पिछली बार थी और जो फॉरकास्टेड डाटा है वो अवेलेबल नहीं है, तो 0.6 से अगर ये ज़्यादा आता है तो U S D C H F नीचे की ओर को जा सकता है, क्योंकि आप देख सकते हैं कि मेजर यहाँ पर यू एस डी है। जब भी किसी कंट्री का डाटा स्ट्रॉन्ग आता है तो यूएसडी उसके सामने कमज़ोर पड़ता है और अगर यूएसडी मेजर होता है पेयर में तो वो नीचे की ओर को जाता है। और अगर 0.6 यहाँ पर इससे यहाँ पर कम आता है तो सी एच एफ थोड़ा कमज़ोर होगा, यूएसडी उसके सामने मजबूत होगा और यूएसडी सी एच एफ पूरा का पूरा पेयर ऊपर की ओर को यहाँ पर जाएगा। जो नेक्स्ट डाटा यहाँ पर आ रहा है वो आ रहा है ट्वेल्व थर्टी पी एम पर अगेन, और उसका इम्पैक्ट भी ई यू आर यू एस डी के ऊपर ही पड़ना है। और जो डाटा है वो है स्पेन का डाटा, तो स्पेनिश अनएम्प्लॉयमेंट चेंज का ये डाटा है और माइनस इलेवन थाउजेंड ये डाटा पिछली बार था और इस बार अगर ये बढ़ता है, अगर अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ता है तो वो अच्छी बात नहीं है और पूरा का पूरा ई यू आर यू एस डी नीचे की ओर को जाएगा। और अगर यहाँ पर अनएम्प्लॉयमेंट घटता है, माइनस इलेवन के से कम आता है, तो यहाँ पर ई यू आर यू एस डी ऊपर की ओर को मूव करेगा। इसके अलावा जो नेक्स्ट डाटा आ रहा है।
वो आ रहा है सिक्स थर्टी पी एम पर और यहाँ पर जो जर्मन जर्मन सेंट्रल बैंक के जो प्रेसिडेंट हैं, उनकी जो स्पीच है वो आनी है। और ये स्पीच अगर वो कुछ उसमें हॉकिश स्टेटमेंट्स देते हैं तो यहाँ पर EURUSD में हमें अच्छा मूव देखने को मिल सकता है। लेकिन अगर वो थोड़ी डॉविश स्टेटमेंट्स देते हैं, हॉकिश स्टेटमेंट्स का मतलब हो गया कि ऐसे स्टेटमेंट्स जिनमें कि इंटरेस्ट रेट को बढ़ाने की बात हो, थोड़े कड़े एक्शन लेने की बात हो, तो वो हॉकिश स्टेटमेंट्स हो गई। डॉविश स्टेटमेंट्स यानी कि थोड़ी सी यहाँ पर राहत देने वाली न्यूज़, जैसे कि इंटरेस्ट रेट कम करने की या इन्फ्लेशन कम करने की बातें, तो वो डॉविश स्टेटमेंट होगी। तो अगर डॉविश स्टेटमेंट्स आती हैं तो EURUSD जो है नीचे की ओर को गिर सकता है। तो साढ़े छः बजे आप EURUSD में नज़र रख सकते हैं और यहाँ पर आपको अच्छा इम्पैक्ट देखने को मिल सकता है। तो दोस्तों ये थी वीडियोस, और जैसे कि मैंने आपको बताया कि अपने प्रॉफिटेबिलिटी को बढ़ाने के लिए, अपने ट्रेड जो आप लेते हैं उनको बढ़ाने के लिए आप स्ट्रेटजीज़ का यूज़ कर सकते हैं। उन स्ट्रेटजीज़ को भी देखिए और एक्सनेस पर अकाउंट ओपन जल्दी से कर लीजिए, क्योंकि इस टाइम जिस टाइम ये डाटा आता है उस टाइम हमें अच्छे मूव देखने को मिलते हैं। तो एक्सनेस के लिए आपके, आपको यहाँ पर लिंक दिया हुआ है, उस पर आप क्लिक कर दीजिए। तो दोस्तों ये था वीडियो जो कि था डाटा से रिलेटेड, और आई होप आपको ये वीडियोस पसंद आ रही हैं। और एक और चीज़ दोस्तों कि यूनाइटेड स्टेट्स में हॉलिडे है मंडे को, तो उसकी वजह से यूनाइटेड स्टेट्स का यहाँ पर कोई भी डाटा हमें देखने को नहीं मिला है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि DXY जो है उसके ऊपर इम्पैक्ट नहीं पड़ेगा, बाकी चीज़ों का इम्पैक्ट जो है DXY के ऊपर पड़ता रहता है। जैसे कि अगर यूरोप में कुछ हो रहा है तो उसका इम्पैक्ट भी पड़ेगा, बाकी कंट्रीज़ में हो रहा है तो उसका इम्पैक्ट भी पड़ेगा। तो ये एक और इन्फॉर्मेशन थी आपके लिए। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, और वीडियो को जितना हो सके उतना शेयर भी कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ, जहाँ पे भी आप सोशल मीडिया पर हैं वहाँ पर भी, क्योंकि शेयर करने से नॉलेज और भी ज़्यादा स्प्रेड होता है, प्लस हमें भी मोटिवेशन मिलता है अगर हमारी वीडियोस पे हमें अच्छे रिस्पॉन्स देखने को मिलते हैं। तो दोस्तों वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और चैनल को अभी भी सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। तो फ्रेंड्स मिलते हैं अगले वीडियो में, till then have a nice day, good bye.